हुआए बांच दिनों पूझ लोग पूझाज कौन से सदिन को पूझ बता रहे हैं है दन्तेरश से रूप चउदवाज़ अम जिए एकंव और दुझ फांच दिन तक दीपावाली का परभ मनाए जाता है दीप महश्य जाता है, सुंदर कृष्न पक्ष की तरियोधिषी को कार्थिक के महिने में, धन्वंतरी देव का पूजन, धन्तेड़िस का पूजन माना जाता है, एक सुंदर भूमी पर, देसी गाय का गोवर से लीपन करकर, अगर गाय का गोवर ना मिले सुंदर जल से लीप करकर बहान एक चुन्धर को पूर कर आप लोगों को मालूम होगा छोक पूरने में आठा और हल्दी का प्रियूग होता है क्यों होता है क्यों कि आठा संब्रद्धि को बढ़ाता है लच्छमी बेभाव को बढ़ाने वाली हल्दी होती है इसलिavez जब कुरा जाता है भूमी पर तो चोट पूरते समय आटाहल्दी रख charter धर थोड़ा सा जाना इतना रख धिया जाता है उसके ऊपर एक सुन्दर चवकी एक चवरंग एक पाड़ा पाठग इन रख धिये जा जाए उस पाठे का निर्मान करकर घर में अगर चांदी का सिक्का हो अगर चांदी का सिक्का नहीं हो चांदी का क्वाइन नहीं हो तो अपने घर का एक का सिक्का दो का सिक्का पांच का सिक्का दस का सिक्का जो भी आपके घर में हो वो क्वाइन लेगे उसको थाली के अंदर रग दें स्वस् ध्यान दीजेगा इसमें जो बाती लगेगी वो लंबी बाती लगेगी लच्छमी जी की पूजन में जितनी वी बाती लगे वो लंबी लगेगी गी के दिये लगा दें साथ साथो दिया को परजुलित कर लें प्रगट कर लें एक दिया तेल का लगा लें तेल का जो दिया ल आर्ट दिए आपने लगाए हैं वह लचमी जी के राइट मतलब आपका लेट अपका लेट और अपका उल्टा को वहां पर शाटों दिये जो आपने पर जुलित करें हैं सुन्दर थाली जो आपने पूजन के तयार करी है उसमें कूख कूरोली हाल्दी अभीर गुलाल चंद मौली लाल धागा अमर बेल के तुकड़े कमल गटे हल्दी की गाठ सुन्दर भाव में उसको जल का पात सुन्दर आनंद से जो क्वाइन चांदी का और देसी क्वाइन आपने जो रखा है उसका जल से पूजन करें लच्मी पूजन का समय अलग-अलग होता है पर धंतेरस की पूजन का समय है वो प्रदोष काल से प्रारहम हो जाता है काल से प्रारम हो जाता है प्रदुष क्योंकि शिव के द्वारा निरमित है लच्मीत। है long in kalo jaki कूजन करें कंकू अधिक से फूजन कर ने के बादद दोनों सिक्क को उठा लें दोनों को ता लें जो चंदी का सिक कर रखा उसको लपे ठाली में उसको रख लें फिर वापिस उस पर जल का छीटा देकर उसका पूजन हल्दी रोली मौली चंदन अधिक लगाकर सुन्दर भाव से चावल को हल्दी में भिंगो लें और पीले चावल करकर उल्टे हाथ में चावल लेकर माता लच्मी के ऊपर जो दो सिक्के रखे हैं उनका पूजन करें साथ में जब चावल छोड़ते जाएं तो गणेश जी का भी समर्ण करते हैं रिद्धी सिद्धी के दाता श्री गणेश जी माहराज आप हमारे यहां पर सदा माता लच्मी को लेकर कुवेर भंडारी को लेकर सदा विराजमान नारायन को लेकर सदा विराजमान रहें चावल छोड़ते जाएं और बाबा से बिंती करते जाएं माता लच्मी से निविधन करते जाएं भगवान शिव का इस्मर्ण करें भगवान नारायन का इस्मर्ण करें माता लच्मी का इस्मर्ण करें रिद्धी सिद्धी के दाता भगवान श्री गनेजी महाराज का इसमर्ण करें, छोड़ते हैं, जब चावल पूर्ण छोड़ देवें, पूजन पूरी तरह से हो जाए, तब अमर बेल के साथ तुकड़े, कमल गटे साथ, हल्दी की गठान साथ, माता लच्छमी को समर्पित कर, दोनों हातों में हल्दी माता लच्छमी के उपर उसे चड़ाना परारम कर दीजिए, साथ बार पिसी ही हल्दी वो सिक्कों पर चड़ा दें, अपनी मनों कामना करकर अपने घर में माता लच्छमी को बिराजमान करने के, हल्दी पूर्ण चड़ जाए, हाथ में कुंकु ले लीजिए, रोली ले ल हो, गुड़ हो, मिश्री हो, जो भी आपके पास में हो, खड़ी सक्कर हो, वो भगवान को माता लच्मी को भोग रख दीजिए, अगर कुछ मीठा बना हो, तो मीठा रख दीजिए, घर में संकुन पूजन करकर आपके घर में जो देवालाई में भगवान बेठें, उनका प्लेट में रखे हैं, थाली में रखे हैं पूजन के लिए, घी के उन सातो दियों से माता लच्मी की आरती उतारी है, उन सातो दियों से माता लच्मी का पूजन करी है, माता लच्मी से विंती करी है, मा, हम आपके पुत्र हैं, मा, आप हमारे घर का रस्ता भूल गई हो, और भोद दुखी हैं, पर, बगवान शीव पर विश्वास करंगे करकरastes कुभर भंढरी पर कुभरिश्वर महारेयो पर विश्वास करकर सुंधर प्रसुंग पर नंवधर करकर माद क्षणग करKर अनुमोदन मालॉक्ण नार्च में विराजमान वे ने सुषम आप हमारे मार्ग को हमारे घर को हमारे घर के दौर झाला नारचमी धनने लच्मी आप हमारे घर में भी राजमाण और इतार पिर माता को जो ऑपनी और गिरा लें और माता को नमन करकर जो साथ reform इपने लगाए हैं उन साथ दियो को अलग अलग इस्थान पर ले जाकर जिसे घर के हॉल में, एक रसोई घर में, एक जहां पर आप लच्चमी रखते हो उस इस्थान पर, एक घर के द्वार के पास में, एक तुलसी के क्यारे के पास में, ऐसे अलग-अलग साथ इस्थान पर उन दीप को रख दिया जी, एक भगवान का जहां पूजन हुआ है, माता लच्मी के सीधे हाथ, मतलब जो सिक्के आपने रखे हैं, तो सिक्के का उल्टा हाथ, तेल का मतलब आपका सीधा हाथ होगा, जहां तेल का दिया रखाएगा, और जहां आपका उल्टा होगा, जहां पर गी का दिया लगएगा, माता जी का सीधा हो गया, आपका किंती करकर बड़ा उस्णाष बड़ा उमंग बढ़ा आनन्द रखना यह भाव रखनािजा और में कोई वस्तु कोई सामगरी अगर आप लेकर कर आये हो कोज़ी पात्र लेकर आये हो जो भी वस्तुह आप नई लेकर आये हो उसका भी पूजन उसी दिन परदिन